तो आज मैं आप सभी के लिए बिना आटा गूथे भरवा पिज़्ज़ा पराठा की recipe लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बहुत आसान है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने एक बड़ा सा बाउल लिया है और उसमें मैंने लिया है गेहूँ का आटा। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी से मेज़र किया है, आप चाहे तो कप से भी नाप सकते हैं। तो दो कटोरी मैंने गेहूँ का आटा लिया है, आधा कटोरी मैंने यहाँ पे दही लिया है, आधा चम्मच नमक लिया है और यहाँ पे मैंने दो चुटकी मीठा सोडा लिया है। आप चाहे तो इसको डाल सकते हैं, चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन ये सोडा डालने से ना आटा जो है थोड़ा सा हमारा फॉर्मेट हो जाएगा, तो इसीलिए हम इसमें दो चुटकी मीठा सोडा डाल देते हैं। आप इसकी जगह पे एक चम्मच इनो का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। सारी चीज़ों को अच्छे से चम्मच से हम मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए हमने मिक्स किया है। अब हम इसमें डालेंगे पानी, तो उसी कटोरी से हम इसमें पानी डाल देते हैं। तो यहाँ पे पहले एक कटोरी पानी डालेंगे और उसको अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर जितने पानी की ज़रूरत होगी वापस से और पानी हम इसमें ऐड करेंगे। तो अभी देखिए काफ़ी ड्राई हो गया है, तो अब हम इसमें डाल देते हैं पानी। तो वापस से हमने आधे कटोरी पानी डाल दिया है। तो लगभग हमें इसमें आधे से सॉरी डेढ़ से दो कटोरी पानी लगा है। आप अपने आटे के हिसाब से भी पानी देख सकते हैं। तो ये देखिए इसको हमने अच्छे तरीके से मिक्स कर दिया है। अब इसको क्या करते हैं, ढक करके रख देंगे थोड़ी देर के लिए रेस्ट होने के लिए। तो लगभग पाँच मिनट का समय बीत गया है और आटा हमारा अच्छे से रेस्ट हो गया है। तो चलिए एक बार इसको हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेते हैं ऐसे। तो ये देखिए आटे को हमने एक बार अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है और इतना ही गाढ़ा बैटर इसका होना चाहिए, इससे पतला नहीं होना चाहिए और ना तो इससे गाढ़ा होना चाहिए। अब चलते हैं हम गैस की तरफ। तो गैस पर हमने यहाँ पे एक तवा रख दिया है गर्म होने के लिए और इस पे हम डाल रहे हैं देसी घी, क्योंकि हमें इस पे इसको हेल्दी बनाना है। तो आप चाहे तो इसकी जगह पे बटर का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और उसके बाद ये जो आटे का हमने तैयार किया था इसको हम तवे पर डाल करके फैला देते हैं। तो यहाँ पे हमने एक से डेढ़ कलची आटा का घोल तवे पर डाल दिया है और इसको ढक करके थोड़ी देर के लिए हम ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि जो है थोड़ा सा सेट हो जाए। तो ये देखिए आटा हमारा ऊपर से थोड़ा सा ड्राई हो गया और आप देख सकते हैं दही और मीठे सोडे की वजह से इसमें थोड़ी थोड़ी जाली बनने लगी है। ऐसा करने से क्या होता है कि ये अंदर से एकदम जालीदार बनती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। आप चाहे इसको गर्म खाएंगे या ठंडा, ये ऐसे ही एकदम नरम बना रहेगा। तो अब हमने इसके ऊपर डाल दिया है pizza sauce. इसकी जगह पे आप टोमेटो सॉस का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। उसके बाद आपके घर में जो जो सब्जियां हों आप उसको भी डाल सकते हैं, या फिर आप पिज़्ज़ा में जो जो चीज़ इस्तेमाल करते हैं आप उसको डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने बस नॉर्मली प्याज और शिमला मिर्च का इस्तेमाल किया है, क्योंकि अभी मेरे घर पे टमाटर अवेलेबल नहीं था, तो मैंने सिर्फ प्याज और शिमला मिर्च का इस्तेमाल किया है। तो इसको भी हम ये पिज़्ज़ा वाले स्टफिंग पर हम अच्छे तरीके से फैला देते हैं।
आप चाहे तो प्याज को पतले पतले स्लाइसों में भी कट कर सकते हैं। उसके बाद हमने यहाँ पे थोड़ी सी pizza seasoning डाल दी है और उसके ऊपर हम डाल देते हैं ढेर सारा cheese. तो cheese आप अपने हिसाब से कोई सा भी ले सकते हैं। तो ये cheese मैंने घर पर बनाया है और इसकी वीडियो मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पर अपलोड की हुई है। आप चाहे तो मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो अब हमने यहाँ पे पिज़्ज़ा के लिए ये cheese डाल दिया है और हम क्या करेंगे, आप चाहे तो इसको ऐसे भी छोड़ सकते हैं, ऊपर से हम थोड़ा सा origano डाल देते हैं। आप चाहे तो इसको ऐसे ही पका करके खा सकते हैं, लेकिन आज हम इसको भरवा बना रहे हैं तो इसके लिए अब हम क्या करेंगे, ये जो आटे वाला घोल था ना, इसको हम वापस से इसके ऊपर डाल देंगे और इसको अच्छे तरीके से कवर कर देंगे। आप चाहे तो बिना कवर किए ही बना सकते हैं, पर हमने इसको थोड़ा सा कवर किया था और मैंने थोड़ा सा ज़्यादा आटा डाल दिया था, इस वजह से ये थोड़ा सा बाहर निकल गया है, पर कोई बात नहीं, खाने में इसका टेस्ट बिल्कुल भी बुरा नहीं लगेगा। तो इसको हमने ढक करके लगभग दो मिनट पकाया है और आप देख सकते हैं ऊपर से बहुत अच्छे तरीके से ड्राई हो गया है। तो एक बार हम इसको पलट लेते हैं। आप चाहे तो इसको बिना ऑयल डाले भी बना सकते हैं, ये बहुत आसानी से आ, देख सकते हैं तवे पर से निकल गया है। तो इसको हम दोनों साइड से अच्छे तरीके से ढक करके पका लेंगे। तो चलिए अब हम इसको ढक करके वापस से इस साइड से भी पका लेते हैं। तो ये देखिए हमने इसको दोनों साइड से अच्छे तरीके से ढक करके पका लिया है और आप देख सकते हैं ये दोनों साइड से बहुत अच्छे तरीके से पक गया है। और हमारी स्टफिंग की वजह से ये थोड़ा सा ऊपर नीचे है, पर कोई बात नहीं, खाने में इसका टेस्ट आप देखेंगे और खाएंगे ना तो खाते ही रह जाएंगे। तो आपको भी जब भी आटा गूंथने का मन न हो तो आप इस तरीके से आटे का घोल तैयार करके आप पिज़्ज़ा पराठा बना सकते हैं। तो हमने किनारे वाले पार्ट को कट करके अलग कर दिया है। अब हम इसको कट करते हैं बीच में से और आप देख सकते हैं ये बहुत आसानी से कट जा रहा है। तो इस समय मैं आप सभी को याद दिला देती हूँ फ्रेंड्स, अगर आप सभी को मेरी वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को एक लाइक, चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। अगर आप सब मेरी वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो मेरे फेसबुक पेज को फॉलो भी ज़रूर कर दीजिएगा। और आप ये वाला पिज़्ज़ा पराठा कब बना रहे हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपको मेरी कैसी recipe कैसी लगती है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप देख सकते हैं हमारा ये स्टफिंग वाला पिज़्ज़ा पराठा बन करके एकदम तैयार है और इसे बनाना आपने देखा ना कितना आसान है। तो जब भी आपका कुछ हल्का और चटपटा खाने का मन हो तो आप इस तरीके से पराठा बना करके तैयार कर सकते हैं, आपको बहुत पसंद आएगा। तो हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।